हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel online government job portal में। आज 30 अगस्त 2019 की 5 सबसे बड़ी भर्ती हम आपके लिए लेके आए हैं, जिनका फॉर्म आप ज़रूर भरिए। ये अलग अलग डिपार्टमेंट की वैकेंसीज़ हैं और ऑल ओवर इंडिया बेस पे ये वैकेंसीज़ हैं। इसमें जो है कि 8th, 10th और 12th degree diploma सबके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। 5000 प्लस यहाँ पे वैकेंसीज़ हैं और मेल और फीमेल यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। इस वीडियो को अंत तक देखिए और साथ ही साथ हमारे YouTube channel को आप सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि हमारी जो भी जॉब से रिलेटेड नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और आप अपडेटेड रहे। जी हाँ दोस्तों, जैसे कि वीडियो के शुरू में मैंने आपको बताया था, आज 30 अगस्त 2019 की हम 5 बड़ी भर्तियां लेके आए जिसमें कि 5000 पोस्ट से ज़्यादा यहाँ पे वैकेंसी निकली हुई है। इसमें एयरपोर्ट अथॉरिटी, रेलवे और PGT और काफ़ी सारी जॉब हैं। मैं बात करूँ हमारी आज की फर्स्ट जॉब की, तो यहाँ पे एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने वैकेंसी निकाली है अप्रेंटिस पोस्ट के लिए। इसमें कि 309 पोस्ट हैं टोटल। अगर मैं जॉब डिटेल की बात करूँ, ये पोस्ट आपका अप्रेंटिस पोस्ट रहेगा। टोटल वैकेंसी 309 रहेगी। और जो यहाँ पे आपको एजुकेशनल क्वालिफिकेशन चाहिए, तो यहाँ पे आप अप्रेंटिस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपके पास कोई ग्रेजुएट डिग्री होनी चाहिए या आपके पास 3 साल का कोई इंजीनियरिंग डिप्लोमा होना चाहिए। मिनिमम एज लिमिट की मैं बात करूँ तो 18 से 26 साल के बीच आप अप्लाई कर सकते हैं। और इस एप्लीकेशन की जो लास्ट डेट रहेगी ऑनलाइन एप्लीकेशन फिल करने की, वो आपकी 20 सितंबर 2019 रहेगी। पे स्केल की मैं बात करूं तो अगर आप ग्रेजुएट अप्रेंटिस के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपकी 15,000 सैलरी होगी यहाँ पे। और आप अगर डिप्लोमा अप्रेंटिस की बात करें तो यहाँ पे 12,000 आपको मिलेगा। और जो आप अप्लाई करेंगे ऑनलाइन, उसके लिए आप जो है कि ऑफिशियल वेबसाइट है mhrdantsgovernment.in पे, यहाँ पे जाके आप अप्लाई कर सकते हैं। आज की मैं दूसरी जॉब की बात करूँ तो 424 पोस्ट है यहाँ पे असिस्टेंट ऑफिसर के लिए। ये जो वैकेंसी रिलीज़ किया है Uttar Pradesh public service commission ने, UPPSC ने ये नोटिफिकेशन रिलीज़ किया है, इसमें 400 पोस्ट हैं। जॉब डिटेल की मैं बात करता हूँ, यहाँ पे पोस्ट नेम आपका असिस्टेंट प्रोफेसर रहेगा। आपकी जो नंबर ऑफ वैकेंसी है 424 वैकेंसी यहाँ पे रहेंगी। और एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की मैं बात करूँ तो आपके पास यहाँ पे MD, MS या इससे इक्वल, इसके बराबर की जो डिग्री है वो आपके पास होनी चाहिए किसी कॉलेज या यूनिवर्सिटी की। एज लिमिट यहाँ पे 50 साल मिनिमम एज है और मैक्सिमम 62 साल की एज तक आप अप्लाई कर सकते हैं। लास्ट डेट जो एप्लीकेशन का रहेगा ये 26 अगस्त 2019 से आप अप्लाई कर सकते हैं। 23 सितंबर 2019 तक इसका आपका लास्ट डेट रहेगा। यहाँ पे पे स्केल यहाँ पे मेंशन नहीं हुआ है। एप्लीकेशन फ़ीस जो रहेगी जनरल कैंडिडेट के लिए 80 रुपये रहेगी, OBC candidate के लिए 40 रुपये यहाँ पे रहेगी। और जो ये आप एप्लीकेशन करेंगे, पे करेंगे, वो आप क्रेडिट कार्ड, नेट बैंकिंग या डेबिट कार्ड से कर सकते हैं। और फीमेल कैंडिडेट अगर आप हैं तो यहाँ पे आपके लिए कोई भी फीस नहीं है। जो सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा आपका वो बेसिकली जो बेसिक इंटरव्यू रहेगा उस पर आपका सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आप एलिजिबल कैंडिडेट हैं तो आप UPSC की ऑफिशियल वेबसाइट है uppsc.up.nic.in पे जाके आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं।
अगर मैं आज की तीसरी जॉब की बात करूँ तो यहाँ पे 106 वैकेंसी निकली है जूनियर इंजीनियर जेई पोस्ट के लिए। ये जो वैकेंसी रिलीज़ की है उड़ीसा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन ने, OSSC ने ये नोटिफिकेशन रिलीज़ किया है। इसमें जो पोस्ट नेम आपका रहेगा वो जूनियर इंजीनियर जेई की पोस्ट के लिए रहेगा। नंबर ऑफ वैकेंसी यहाँ पे 106 है। जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन रहेगी आपके पास जो है कि डिप्लोमा होना चाहिए मैकेनिकल इंजीनियर का। यहाँ पर अगर आपने पास मैकेनिकल इंजीनियरिंग का डिप्लोमा है तो आप इस पोस्ट के लिए ज़रूर अप्लाई कीजिए। जो एज लिमिट रहेगी 21 साल से 32 साल तक के बीच का कोई भी अप्लाई आप कर सकते हैं। एप्लीकेशन जो डेट रहेगी 30 अगस्त 2019 से 29 सितंबर 2019 के बीच आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे पे स्केल आपका 16,800 रुपये रहेगा, 880 रुपये रहेगा। एप्लीकेशन फ़ीस आपकी 200 रुपये रहेगी जो आप ऑनलाइन आप पे कर सकते हैं। और इसका जो सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा वो बेसिकली आपका रिटन टेस्ट और जो आपके मार्कशीट है, एजुकेशनल डिग्री सर्टिफिकेट, उसके बेसिस पे आपका यहाँ पे सिलेक्शन होगा। यहाँ पे अगर आप एलिजिबल कैंडिडेट हैं, आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आप जो OSSC की ऑफिशियल वेबसाइट है www.ossc.gov.in पे आप 30 अगस्त से 29 सितंबर 2019 के बीच अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे आज की जो हमारी चौथी वैकेंसी है ये टैक्स असिस्टेंट है, SI है, क्लर्क और टाइपिस्ट पोस्ट के लिए निकाली है। ये जो वैकेंसी है टोटल 388 पोस्ट यहाँ पे हैं। ये Maharashtra public service commission MPSC ने ये नोटिफिकेशन रिलीज़ किया है, जिसमें कि पोस्ट की मैं बात करूँ तो यहाँ पे टैक्स असिस्टेंट, SI, clerk और टाइपिस्ट, जो टोटल और नंबर वैकेंसी है 388 पोस्ट हैं। और जो आपकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन रहेगी तो यहाँ पे काफ़ी डिफरेंट डिफरेंट पोस्ट हैं जो इस वीडियो में मैं आपको पूरा प्रोवाइड नहीं कर पाऊँगा। तो आप जो है कि MPSC की वेबसाइट पे जाके या वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हम आपको लिंक प्रोवाइड करेंगे, वहाँ से आप पूरी डिटेल वहाँ से ले सकते हैं। एज लिमिट की मैं बात करूँ तो 18 से 38 साल के बीच अप्लाई कर सकते हैं। जो आपका लास्ट डेट रहेगा एप्लीकेशन का 11 सितंबर 2019 के बीच रहेगा। यहाँ पे पे स्केल मेंशन नहीं है और एप्लीकेशन फ़ीस आपका 200 रुपये रहेगा जो ऑनलाइन आपका रहेगा। और जो सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा आपका वो टेस्ट पे रहेगा, रिटन टेस्ट के बेसिस पे। और आप अगर अप्लाई करना चाहते हैं तो आप जो ऑफिशियल वेबसाइट है महा MPSC mahaonlinegov.in, ये आपको ये लिंक जो है कि वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। ये 11 सितंबर से 2019 के बीच आप अप्लाई कर सकते हैं। और जो हमारी आज की लास्ट वैकेंसीज है, पांचवी वैकेंसी, ये HSC ने जो है कि पोस्ट निकाली है 3846 पोस्ट PGT के लिए। तो ये हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन ने ये रिलीज़ किया नोटिफिकेशन, जिसमें कि 3846 पोस्ट है पोस्ट ग्रेजुएट टीचर के लिए।
और इस पोस्ट डिटेल की मैं बात करूँ, PGT है, post graduate teacher, number of vacancy 3846 यहाँ पे हैं। जो आपका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन रहेगा तो आपके पास ग्रेजुएशन की डिग्री होनी चाहिए, साइंस, आर्ट, कॉमर्स या LLB, जो भी आपकी जो गवर्नमेंट अप्रूव्ड यूनिवर्सिटी या कॉलेज की आपके पास डिग्री होनी चाहिए। एज लिमिट यहाँ पे 18 साल से 42 साल के बीच आप अप्लाई कर सकते हैं। एप्लीकेशन का जो लास्ट डेट है, एप्लीकेशन जो रिलीज़ हुआ है 6 सितंबर 2019 से 22 सितंबर 2019 के बीच आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे आपका पे स्केल रहेगा 9,300 से 34,800 के बीच आपका पे स्केल यहाँ पर रहेगा। एप्लीकेशन फ़ीस की मैं बात करूँ तो यहाँ पर अगर आप जनरल कैंडिडेट हैं तो 150 रुपये आपका फ़ीस रहेगा और अगर आप फीमेल हैं और हरियाणा से बिलोंग करते हैं तो आपका 75 रहेगा। और SC ST अगर आप कैंडिडेट मेल हैं तो आपको 35 रहेगा और SC ST female हैं तो आपका 18 रुपये फ़ीस रहेगा। और फिजिकली जो चैलेंज है उनके लिए यहाँ पे कोई फ़ीस नहीं है। और सिलेक्शन प्रोसेस की मैं बात करूँ तो ये जो सारा सिलेक्शन आपका होगा, आपका रिटर्न एग्जामिनेशन पे आपका ये सिलेक्शन होगा। और अगर आप इंटरेस्टेड हैं इस आप पोस्ट को अप्लाई करने के लिए तो आप हरियाणा स्टाफ कमीशन की वेबसाइट पे जा, हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की ऑफिशियल वेबसाइट hssc.gov.in पे जाके 6 सितंबर से 22 सितंबर के बीच कभी भी आप अप्लाई कर सकते हैं। तो आपको।